अस्सलाम वालेकुम। Twelve mathematics unit number two differentiation. आज हमारे पास एक्सरसाइज है टू पॉइंट फोर। क्वेश्चन वन है कि find d y by d x by making substitutions. तो अब हमने लेना तो derivative है, बट उसके लिए हमने इसकी सब्सटीट्यूशन लेनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने इसको क्वेश्चन नंबर वन का नेम दे लिया। अब हमने इसमें जो लेट करना है, जो भी इसके अंदर स्क्वायर रूट के अंदर वैल्यू है, पहले हम इसको लेट कर लेंगे यू के इक्वल। वो क्या आएगा, वन माइनस एक्स और वन प्लस एक्स। तो इसको नाम क्वेश्चन नंबर टू का दे लेंगे। ये वैल्यू पुट कर लेंगे क्वेश्चन नंबर वन में। तो हमारे पास जो वैल्यू है क्वेश्चन नंबर वन में वो आएगी वाई, ये जो सारी वैल्यू थी इसको आ गया you, but power इसकी क्या आ रही है, वन बाई टू। अब ये जो y आ रहा है ये हमारे पास किस पे डिपेंड कर रहा है, x पे। तो हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x। तो इस तरह से d y over d x whole power है, तो हमने इस पर रूल अप्लाई करना है, पावर रूल। पावर आएगी स्टार्ट में और पावर से हम करेंगे वन माइनस और फिर विदाउट पावर इसका derivative लेना है। तो वो क्या आएगा, d u over d x. अब ये जो वैल्यूज़ आ रही हैं हमारे पास, similarly d y by d x और वन अप वन बाय टू, और ये जो पावर थी one by two minus one, ये माइनस एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, वन बाय टू नेगेटिव के आ जाएगा। अब इसी तरह से हमारे पास अब ये जो वैल्यू है वन बाय टू, ये नेगेटिव पावर इधर आके डिनोमिनेटर पॉजिटिव हो जाएगी और क्या आ रहा है, d u over d x. इसको हमने नेम दे दिया हमने क्वेश्चन नंबर थ्री का। अब इसमें हमारे पास कौन सी वैल्यू नहीं है, d u over d x नहीं है। पहले तो d u over d x find करेंगे। इसके लिए हमने यू को अगेन कंसिडर किया। यू हमारे पास है one minus x over one plus x. तो यहाँ पे राइट साइड पे वेरिएबल x है, इसका मतलब डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको विद रिस्पेक्ट टू x। तो यह बनेगा d u over d x और आएगा डिनोमिनेटर का स्क्वायर विदाउट स्क्वायर, और किसका हमारे पास derivative लेना है हमने, न्यूमिनेटर, यानी कि जो भी था न्यूमिनेटर का derivative. फार्मूले का माइनस देन न्यूमिनेटर। अब derivative किसका लेना है हमने, डिनोमिनेटर का derivative लेना है।
इस तरह से वन प्लस एक्स होल का स्क्वायर है तो वन प्लस एक्स कांस्टेंट का derivative क्या आएगा? ज़ीरो। और जब x की हम बात करें तो x का derivative हमारे पास क्या आएगा? वन आएगा। Similarly one minus x constant का derivative जब लेंगे, कांस्टेंट है तो उसका derivative हमारे पास क्या आएगा? अब ये ज़ीरो आएगा। और x का derivative क्या आएगा? वन आएगा। अब सिमिलरली हमारे पास जो वैल्यू आ रही है one plus x whole square, जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन और माइनस एक्स, फिर ये वन और माइनस माइनस क्या आ जाएंगे? प्लस के एक्स आ जाएंगे। प्लस एक्स के दोनों आपस में क्या हो जाएंगे? कैंसिल। और इस तरह से हमारे पास जो वैल्यू बन रही है d u over d x की, वो बनी है minus two over one plus x square और होल का स्क्वायर है। ये जो d u over d x है इसमें वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली है और यहाँ पे हमने यू की वैल्यू भी पुट करनी है। तो यू की वैल्यू जो है हमारे पास वो हमने क्या लेट की थी? वन माइनस एक्स और वन प्लस एक्स ली थी। होल की पावर हमारे पास क्या थी? वन बाई टू। और डी यू और डी एक्स हमने फाइंड कर लिया इसमें, वो हमारे पास आया है minus two over one plus x की पावर होल का स्क्वायर था। अब हमने इसको जो वैल्यूज़ आ रही हैं टू टू से कैंसिल हो गया, क्या आ रहा है? माइनस के वन, और जो वैल्यू आ रही है वन माइनस एक्स की पावर कितनी आ रही है? वन बाई टू, और सिमिलरली वन प्लस एक्स, अब टू ये पावर इसमें से माइनस होगी वन बाई टू, तो हमारे पास इसका आंसर क्या आएगा? Minus one, one minus x के रूट को इस फॉर्म में लिख सकते हैं। जब ये two minus one by two को सॉल्व करते हैं, जिन बच्चों को नहीं आइडिया एलसीएम लेने का, तो बड़ा इजी है, यहाँ पे टू एट डिनोमिनेटर, यहाँ से वन, तो कैसे सेम बनाएंगे? जब इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे और टू से डिवाइड। अब देखें दोनों का एलसीएम सेम हो गया, टू लिख लेंगे तो two to the four minus one क्या आएगा? थ्री बाय टू। तो वन प्लस एक्स की पावर क्या आ जाएगी? थ्री बाई टू। और हमने फाइंड क्या कर लिया, हमने डी वाई ओवर वन का सेकंड पार्ट है, इसको भी सब्स्टिट्यूशन से हल करना है। तो पहले जो भी वैल्यू थी इसके रूट के अंदर उसको हमने लेट कर लेना है। क्या वैल्यू थी हमारे पास? Let u equals to x plus x का स्क्वायर रूट, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर टू। और फिर इक्वेशन नंबर वन में हमने इसको पुट कर लिया तो हमारे पास u की पावर कितनी आ गई है? वन बाय टू। अब u है हमारे पास, तो first of all u consider करके x प्लस x के रूट, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे हम इसको विद रिस्पेक्ट टू x।
तो ये आएगा d u over d x. तो x हमने derivative लेना है तो x का derivative क्या आ जाएगा वन। अब ये कितनी पावर है, x के रूट का मीनिंग है कि पावर क्या होती है वन बाई टू, तो पावर को स्टार्ट में लेके आना है और पावर से हमने वन माइनस करना है। Similarly plus one by two, तो x की पावर क्या आ जाएगी माइनस के वन अपॉन टू आ जाएगा। अब सिमिलरली हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वन, अब ये जो नेगेटिव है जब इसको डिनोमिनेटर में लेके जाएंगे तो x की पावर क्या हो जाएगी वन बाय टू। अब इसका हमने एलसीएम लेना है तो क्या आएगा ये टू एक्स के रूट, तो यहाँ पे क्या आएगा ये टू एक्स के रूट और प्लस वन, ये वैल्यू बनी है d u over d x की। अब डी यू और डी एक्स भी आ गया। अब ये जो y है किस पे डिपेंड कर रहा है u पे, बट हमने चेन रूल लगाने के लिए हमने इसका लेना है derivative, तो हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो ये आएगा d over d x both side पे। अब कितनी पावर है इसके रूट का meaning one by two, one by two power को स्टार्ट में पावर से वन माइनस और विदाउट पावर बेस का derivative लेना है, यानी ये जो पावर थी अब ये बेस है हमारे पास u जिसका हमने x के लिहाज से derivative लेना है। D y over d x है, अब वन बाई टू आ रहा है, u की पावर क्या बची है माइनस वन बाई टू और d u over d x one upon two, जो नेगेटिव है डिनोमिनेटर में आएगा तो क्या हो जाएगा पॉजिटिव, तो but d u over d x की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली है इधर से, तो यह आएगा टू एक्स के रूट प्लस वन ओवर टू एक्स का के रूट। अब जो वैल्यू आ रही थी हमारे पास तो ये टू एक्स के रूट टू सिर्फ एक वैल्यू से मल्टीप्लाई हो रहा है। अब ये टू और टू तो क्या हो गया फोर, बट you हमारे पास हमने लेट किया था वो किसके इक्वल था एक्स प्लस एक्स के रूट, और साथ इसके हमारे पास क्या आ रहा था एक्स का स्क्वायर रूट भी आ रहा था। अब मज़ीद सिंप्लीफाई में इसको क्या लिख सकते हैं, but d y by d x तो आ गया। अब हमारे पास जो वैल्यू बनी है one plus two x के रूट एज इट इज़, और इसको फोर के साथ हम राइट कर लेते हैं फोर इंटू एक्स के रूट और एक्स प्लस एक्स का स्क्वायर रूट। ये वन का थर्ड पार्ट है कि यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं ये फिर हमारे पास y equals to x plus A plus x over a minus x है, तो लेट करेंगे यहाँ पे u a plus x और a minus x, इसको हमने नेम दे लिया इक्वेशन नंबर टू का। तो इक्वेशन वन में ये रिप्लेस करेंगे इस तरह से, जो y आएगा वो आएगा x और u, u के पावर कितनी आ रही है वन अपॉन टू। अब हमने इसको डिफ्रेंशिएट करना है इसको विद रिस्पेक्ट टू x, तो वो क्या आएगा differentiating with respect to x, तो वो आएगा हमारे पास d y over d x. तो अब जो वैल्यू बनी है हमारे पास फर्स्ट फंक्शन और derivative ऑफ सेकंड अप्लाई करना है अभी, प्लस सेकंड और derivative ऑफ फर्स्ट। अब हमारे पास x तो वैसे आ गया, पावर है, पावर स्टार्ट में लेके आएंगे और पावर से वन माइनस करेंगे, फिर डी यू और बेस का derivative लेना है। बेस कौन सी है हमारे पास u, तो हमने इसलिए इसका d u over d x ले लिया। सिमिलरली u की पावर वन बाई टू है और x का derivative क्या आएगा हमारे पास वन आएगा। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। D y over d x है और x बाई टू है और u की पावर कितनी बच गई one by two minus one, तो क्या आएगा माइनस के one by two. Similarly d u over d x, that's we want to find the value. यहाँ से हमारे पास जो x over two है और u negative है, जब इसको डिनोमिनेटर में लेके आएंगे तो पावर हम क्या लिख लेंगे इसकी पॉजिटिव और डी यू और डी एक्स, और यहाँ पे भी हमारे पास u की पावर वन अपॉन टू है। अब मैंने इसको यहाँ पे स्किप किया है कि हमारे पास पहले तो वैल्यू किसकी फाइंड करेंगे हम इसको d u by d x की, तब इसमें पुट करेंगे। अब जो हमारे पास वैल्यू आ रही है, अगेन हमने u क्या था वो कंसीडर कर लेंगे इसको, u हमने लेट किया हुआ था a plus x over a minus x, तो इसको हमने डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x। क्या आएगा d u over d x, क्या आएगा a minus x whole square a minus x, और derivative हमने किसका लेना है न्यूमिरेटर का, फार्मूले का माइनस है, न्यूमिरेटर आएगा और derivative हमारे पास किसका आएगा डिनोमिनेटर का। सिमिलरली स्टूडेंट्स हमारे पास A minus x whole square. अब हमारे पास ए माइनस एक्स तो एज इट इज़ राइट करेंगे, कांस्टेंट है, कांस्टेंट derivative क्या आएगा ज़ीरो, और एक्स का derivative क्या आएगा वन। सिमिलरली हमारे पास अब ए प्लस एक्स है, अब कांस्टेंट है, उसका derivative क्या आएगा ज़ीरो, और एक्स का derivative क्या आएगा वन। अब जो वैल्यू आ रही है d u over d x की, तो जब वन से मल्टीप्लाई होगा एज इट इज़, ऐसे फिर ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस, और ए प्लस एक्स आएगा। इस तरह से दोनों ही कैंसिल हो जाएंगे और ए माइनस एक्स की पावर क्या आ जाएगी whole square. D u over d x, a और ए टू ए, क्या आया इसमें ए माइनस एक्स होल का स्क्वायर। अब ये जो वैल्यू है हमारे पास, वैल्यूज हमने रिप्लेस करनी है, यू भी पुट करना है हमने, तो एक्स टू जो यू था हमारे पास वो हमारे पास किसके इक्वल था ए प्लस एक्स और ए माइनस एक्स होल की पावर क्या आ जाएगी वन बाई टू। ये डी बाई डी एक्स हमने फाइंड कर लिया है, वो क्या आ रहा है टू ए और ए माइनस एक्स का होल स्क्वायर। फिर ये यू जो आ रहा था हमारे पास a minus a plus x और a minus x raise to power क्या आ रही है वन अपॉन टू आ रही है, d y over d x आ रहा है। अब ये d y over d x two two से क्या हो जाएगा कैंसिल आ जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा ए एक्स और ए प्लस एक्स की पावर्स के रूट हमने लिख ली। अब ये बेस में देखें यहाँ पे भी हमारे पास ए माइनस एक्स है और ये भी ए माइनस एक्स का है, दोनों की पावर्स को हमने कंबाइन करना है। तो जब ये ए माइनस एक्स इसको ऊपर लेके जाएंगे तो पावर इसमें से होगी माइनस। फिर यहाँ पे ए प्लस एक्स की पावर्स के रूट सेपरेट कर ली और ए माइनस एक्स की पावर भी हमने सेपरेट कर ली है। अब पहले तो सिंप्लीफिकेशन करेंगे इसमें a x, a plus x, a minus x, two minus one by two है तो क्या आएगा एलसीएम लेके थ्री ओवर टू आएगा जब इनको सॉल्व करेंगे। अब एक आ रहा है ए प्लस एक्स और एक आ रहा है ए माइनस एक्स का मतलब स्क्वायर रूट की पावर कितनी आ रही है वन अपॉन टू। अब इन दोनों का हमने एलसीएम लेना है। जब एलसीएम लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, एक तो ए प्लस एक्स आएगा और इसके साथ ही हमारे पास क्या आएगा एलसीएम में ए माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू। ये वाली तो सेम है, जब डिनोमिनेटर में इसका लेंगे तो कैंसिल होगा एलसीएम, तो यहाँ पे क्या बचेगा ए एक्स बस। जब ए माइनस एक्स है <clears throat> तो एक तो ए प्लस एक्स हमारे पास गिवन है, ए प्लस एक्स, और यहाँ पे भी ए प्लस एक्स गिवन है, इसकी पावर दोनों को कंबाइन करके लिख लेंगे। ये भी वन बाई टू और ये भी हमारे पास वन बाई टू, लेकिन ए माइनस एक्स की पावर एक वन बाई टू है, एक हमारे पास है थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू और वन बाई टू जब इस न्यूमरेटर में लेके जाएंगे तो पावर माइनस कर लेंगे, टू बाई टू कैंसिल हो गया, आ जाएगा वन। इसका मतलब ए माइनस एक्स की पावर क्या बचेगी, वन बचेगी। अब इस तरह से हमारे पास ए एक्स ये होल का स्क्वायर हो गया, स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा ए प्लस एक्स और क्या बचेगा ए माइनस एक्स, और सिमिलरली डिनोमिनेटर। अब इसका मतलब है ए एक्स आ रहा है और ये जो वैल्यू आ रही है हमारे पास क्या बनेगा ए स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर, और सिमिलरली जो डिनोमिनेटर आ रहा है ए प्लस एक्स का स्क्वायर रूट आ रहा है और ए माइनस एक्स की पावर कितनी आ रही है थ्री बाई टू, ये किसकी इक्वल आ रहा है हमारे पास d y by d x के। फोर पार्ट में हमारे पास जो वैल्यूज़ है, हाँ जी फोर पार्ट में जो वैल्यूज़ है हमारे पास उसमें हमने इसको पहले क्वेश्चन नंबर वन और जो भी हमारे पास पावर्स में वैल्यू उसको क्या लेट कर लेंगे हम, इसको you let कर लेंगे, वो क्या आएगा थ्री एक्स के minus two x plus one, ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू आएगी। Now question number one becomes y equals to u raise to power six. तो अब ये हमारे पास इसको डिफ्रेंशिएट करना है, differentiating with respect to x, तो क्या आएगा ये d y over d x. तो कितनी पावर है सिक्स, पावर रूल अप्लाई करेंगे, पावर स्टार्ट में आएगा, पावर से वन माइनस और विदाउट पावर जो भी बेस है उसका हमने derivative लेना था। अब ये आ गया हमारे पास सिक्स यू की पावर फाइव और साथ आ रहा है d u over d x, d y over d x हमारे पास। अब इसको हमने नेम दे दिया क्वेश्चन नंबर थ्री का। अब क्या चीज़ चाहिए, d u over d x चाहिए हमारे पास, और यहाँ पे यू की वैल्यू तो हमारे पास है बट derivative चाहिए, तो यू जब कंसीडर कर लेंगे three x square minus two x plus one seven, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x. तो इस तरह से आएगा d u over d x. अब दोनों साइडों पे हमने derivative लेना है। अब three x square minus two x plus seven, ये d u over d x हमने एज इट इज़ राइट कर दिया। थ्री स्टार्ट पे ले लिया। अब हमने किस किस का derivative लेना है, एक्स स्क्वायर का। फिर हमने किसका derivative लेना है, एक्स का। और नाउ हमने derivative किसका लेना है, सेवन यानी कि कांस्टेंट का। अब ये जो d u over d x था, अब ये क्या आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर का derivative क्या आएगा, टू एक्स। अब सेम है, derivative क्या आएगा, वन, कांस्टेंट है, इसका derivative क्या आएगा, ज़ीरो। ये क्या आएगा, six x minus two, d u over d x का हमारे पास आंसर आ गया। अब ये जो वैल्यूज़ है जो हमारे पास डेरिवेटिव्स की आ रही है, ये पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर थ्री में। तो d y over d x हमने रिक्वायर्ड था, सिक्स यू की हमने वैल्यू पुट करनी है। यू हमारे पास था three x square minus two x और प्लस सेवन, और ये जो d u over d x था इसकी वैल्यू क्या आएगी, सिक्स एक्स और माइनस टू, और यहाँ पे फर्स्ट की पावर क्या आ रही है, फाइव आ रही है इसमें से। अच्छा, इसमें से हमारे पास जो वैल्यू आ रही है इसमें, अब इन सब में से देखें क्या कॉमन आ रहा है। Three x square minus two x plus seven is to power five, इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, two, three x minus one. अब ये सिक्स और टू है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा। और इसको भी हमने राइट कर लिया थ्री एक्स माइनस वन को, इस तरह से क्या बच गया, three x minus two x plus seven raise to power five, और हमारे पास d y by d x आ गया।